जै श्री राम जै बागिश्वरधाम दोस्तो आज का जो वीडियो है वह बहुत ही बहुत ही खास है इसलिए इस वीडियो को बिना स्किप किये जरूर देखेगा और हाँ जब आप इस वीडियो को पूरा पांच मिनट तक देख लेंगे तब आपको खुद लगेगा कि जो मेरा समय था उसका सदुपयोग हुआ है ये बहुत ही आसान सा उपाय है दोस्तो बिना समय खड़ाब किये वीडियो को आरम करते हैं आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जो तमाम प्रकार के रत्न यानि के स्टोन अंगुठी के रूप में या फिरताबीच बना कर पहनते होंगे क्योंकि इससे हमारे गर्वों की दश्चा ठीक रहती है और यहां तक भी माना जाता है कि हमारे जीवन की जो परिशानिया है वेह भी समाप्त हो जाती है लेकिन बहुत से लोग इन मेहंगे रत्नों को खरीद नहीं पाते हैं और अंगुठी भी नहीं बनवा पाते हैं और कई बार ऐसा भी होता है कि कुछ लोग खरीदने के शमता भी रखते हैं लेकिन उन्हें पता नहीं होता कि उनके लिए कौन सा रत्न उचित रहेगा ऐसे में आज मैं आप सबको एक ऐसे पेड के बारे में बताने जा रही हूँ जिसकी जड़ बहुत ही लापकारी है दोस्तों जिसे धारन करने के 24 घंटों के अंदर जी हाँ दोस्तों 24 घंटों के अंदर ही चमतकारी प्रभाव आपको देखने को मिल जाएंगे यह बहुत ही आसानी से मिल भी जाता है तो आज का जो वीडियो है यह बहुत ही बहुत ही खास है दोस्तों इसलिए इस वीडियो को बिना स्किप किये हुए पूरा देखिए वीडियो के आखिर में आपको पता लगेगा और आप खुद कहेंगे कि आखिर क्यों मैं इतने महंगे महंगे रतनों के पीछे भाग रहा था जबकि मुझे एक छोटी सी जड़ से ही इतना लाब प्राप्त हो गया दोस्तों इस जड़ को पहनने के लाब अंगिनत है आप पेसे यदि किसी ने पहननी होगी तो आप प्लेज मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा आप सभी इस जड़ को धारन अवश्य कीजिएगा लेकिन कब और कैसे ये मैं आपको बताती हूँ इस जड़ को धारन करने से आपके जो पुराने कश्ट है या धन संबंदी जो भी परिशानिया है वह बहुत ही जल समाप्तोनी शुरू हो जाएगी हमारे हिंदु धर्म में और जोती शाष्त्र में बहुत से व्रक्षों को शुब माना गया है और पुराने समय में लोगों की द्वारा इन व्रक्षों को सही इस्तेमाल किये जाने पर अनेको लाप्राप्त होते थे लेकिन यह ज्यान और विद्या आज के समय में विलुप्त होती जा रही है इसलिए हमारा ये मकसद रहता है कि हमारे शाष्ट्रों का जो बहुमुल्य ग्यान है वह हम किसी तरह आप सभी तक पहुचा सकें और जादा से जादा अपने सनातन धर्म को फैला सकें कई लोगों की जीवन में ये कश्ट मुक्त होने में बहुत ही जादा लापकारी सिध हुए है इस छुपे हुए ग्यान को यदि व्यक्ती सही धंग सी जान कर प्रियोग कर ले तो अपनी किस्मत वह खुद बदल सकता है जी हाँ दोस्तो अपनी किस्मत हम खुद ही तो बदलते हैं कोई भी हमारी मदद करने नहीं आता यहां तक होता है कि कश्ट के समय में लोग हमसे दूरियां बना लेते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि पता नहीं ये आदमी दुखी है और कब हमसे करजा मांग ले इसलिए हमारी जो समस्या है जो भी दुख है उनका निदान हमें खुद ही ढुणना होगा दोस्तो यदि किसी व्यक्ति की कुणली में कोई ग्रह कमजोर है तो वह व्यक्ति कितना भी प्रियास क्यों ना कर ले दोस्तो वह अपनी किस्मत नहीं बदल पाता है वह अपनी स्थिती सही नहीं कर पाता है ऐसे में यह उपाय बहुत ही कारगर सिध हो जाता है तो अब मैं आपको यह मैत्पून जानकारी देनी जा रही हूँ आप ध्यान से इसे सुन लीचे यदि आप लंबे समय से बिमार रहते हैं तो आप गूलर के पेड की जड़ को जी हाँ दोस्तो गूलर के पेड की जड़ को आपको क्या करना होगा आपको एक सफेद कपड़ी में गूलर के पेड की जड़ को लपीट कर शुकरवार के दिन ध्यान से सुनिएगा शुकरवार के दिन आपको धारन करना है आपको शुकरवार के दिन क्या करना है आप गूलर के पेड की थोड़ी सी जड़ ले लीजिए या तो आप उसका तावीज बनवा कर पहन सकते हैं यदि आपको ताबीज नहीं पहनना है तो आप सफेद कपड़े में लपीट कर अपनी कमर से भी बांद सकते हैं इससे आपकी कुंडली के शुक्र ग्रह जो कमजोर है वह आप दूर कर पाएंगे ये जितनी भी परिशानिया हैं जो हमें शारिरिक परिशानिया होती हैं उसमे यह उपाएं बहुत ही ज्यादा कारगर सिध्ध होगा आप अपनी जिन भी शारिरिक समस्याओं से जूज रहे हैं धीरे-धीरे वह समस्याइं समाप्त हो जाएंगी आपकी जो भी पुरानी से पुरानी बीमारी है वह अवश्य ही इससे समाप्त हो जाएगी आप बिलकुल स्वस्थ हो जाएंगे बस आपको इतना ध्यान रखना है कि आप यह उपाएं केवल और केवल शुक्रवार के दिन ही करें अब अगला उपाएं हम उन लोगों के लिए बता दें जिनके जीवन में धन से संबंधित समस्याइं हमीशा बनी रहती है कर्ज में डूबे हुए उन व्यक्तियों के लिए जो बहुत ही जादा परिशान है और ऐसे व्यक्तियों के लिए जिनके पास धन का बहुत जादा अभाव है क्योंकि जब धन का अभाव होता है तो जितने रिष्टिदार होते हैं वो सब करने काटना शुरू कर देते हैं तो ऐसे व्यक्तियों के लिए ये उपाय बहुत ही खास है दन के समस्या होने पर व्यक्ति कितनी बार करज में भी डूपता जाता है तो ऐसे व्यक्तियों को क्या करना है दोस्तों ध्यान से सुने पीपल के पेड की थोड़ी सी जड़ लेकर उसको पीले कपड़े में बांध ले फिर इस जड़ को ब्रस्पतिवार के दिन धारन करना चाहिए किसी भी व्यक्ति के जीवन में आर्थिक समस्या इत्ता वाती है जबकि उसके कुंडली में गुरु दोश होता है तो इस दोश को इसके प्रभाव को पीपल की जड़ के द्वारा ही समाप्त किया जा सकता है पीपल के पेड की ज जीवन में कभी कोई आर्थिक समस्या नहीं रहेगी और धन आने के सारे मार्ग खुल जाएंगे इस जड़ को धारन करने मातर से ही माता लक्ष्मी हमेशा अपना अशिरवाद आप पर बनाए रखेंगी केवल इस बात का ध्यान रखिएगा इसे सिर्फ गुरुवार के दि रहती है यानि कि उनके जीवन में संपत्ति तो है लेकिन सुख नहीं है तो ऐसी में उन व्यक्तियों को क्या करना चाहिए तूलसी की जो जड़ होती है जड़ थोड़ी ताजा होनी चाहिए जीहां दोस्तों ताजी जड़ का मतलब शायद आप नहीं समझ पा रहे होंगे जो छोटा पोधा होता है उस छोटे पोधी की जड़ को आप किसी भी लाल कपड़ी में बांद कर धारन कर लें इसे आप ताबीज बनाकर भी धारन कर सकते हैं आप तुलसी के पत्तों का पाउडर बनाकर उसे भी मस्तक पर धारन कर सकते हैं तुलसी का पाउडर बनाकर यदि आप अपने मस्तक पर लगाते हैं तो उसे भी दोस्तों आपकी जो मानसिक विकार हैं जो समस्याएं हैं वे धीरे-धीरे समाप्थ होने लगती हैं कई लोगों को एंग्जाइटी की प्रॉब्लम होती है कुछ लोगों को डिप्रेशन की समस्या होती है ऐसे में यदि आप कुद भी आजमाती हूं दोस्तों में डेले अपने मस्तक पर तुलसी का तिलक लगाती हूं और इसके द्वारा मुझे बहुत ही अच्छा फील होता है मेरे चारों तरफ ही हमीशा एक पॉजिटिविटी रहती है एक पॉजिटिव वाइब्रेशन रहती है आप इस उपाई को जरूर करिएगा तुलसी के पाउडर को अपने मस्तक पर लगाने वाला उपाय तो एक ऐसा उपाय है कि जिनके जीवन में यदि कोई भी समस्या नहीं है वह भी इसे लगा सकते हैं आप महसूस करेंगे दोस्तों कि आप पोजिटिविटी से भर गए हैं आपको बहुत अ उपाय किया है यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बैल आइकन को दबाना ना भूलें जिससे होगा क्या कि हम जब भी कोई नई वीडियो आपको देखने को मिलेगी फिर मिलेंगे इसी प्रकार की जानकारी के साथ जैश्री राम जैबागिश्वरधाम